अगर आप भी चाहते हैं अपने चेहरे को गोरा बनाना तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा सॉल्यूशन जो आपके चेहरे को एकदम चमकदार और गोरा बना देगा, वो भी सिर्फ सिंपल इंग्रेडिएंट्स है जो आपके घर में इजीली अवेलेबल होंगे। बाहर से हमें कुछ नहीं लाना होगा और आपका चेहरा चमकदार गोरा बन जाएगा।
Hello guys and welcome back to my channel. मैं हूं सुमैया। तो कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे और अपने घर में खुश भी होंगे। तो गाइस आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा facepack जो आपके स्किन को गोरा बनाने में हेल्प करेगा। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट हैं जो आपके घर में इजीली अवेलेबल हो जाएंगे, बाहर से हमें कुछ भी नहीं लाना होगा, लेकिन इसका रिजल्ट इतना अच्छा है कि आपको हंड्रेड परसेंट फ़ायदा होने वाला है। इजीली आप इसे बना सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं और आपके टाइम की भी बचत होगी। आपके स्किन को फेयर ग्लोइंग बनाने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए देख लेते हैं कि इसे हमें किस तरह से बनाना है, किस तरह से यूज़ करना है और कितने टाइम हमें यूज़ करना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे मेरी और भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और वीडियो अच्छी लगती है तो बाद में लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो गाइस इस facepack को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पोटैटो। हम मीडियम साइज़ का पोटैटो ले लेंगे, उसे मिक्सी में ग्राइंड कर कर जूस निकाल लेंगे। इसी जूस का हमें यूज़ करना है इस facepack को बनाने के लिए।
तो गाइस इस facepack को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक क्लीन बोल ले लेंगे। उसके बाद हमें लेना है पोटैटो जूस, यानी कि आलू का रस हम ले लेंगे। एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि जूस ताज़ा होना चाहिए, हमें इसे रखकर यूज़ नहीं करना है क्योंकि ये डार्क हो जाएगा, जो हमारे स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। इसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम होता है जो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो हम दो चम्मच इसकी ले लेंगे। इसके बाद जो हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है वो है लेमन। लेमन हम ले लेंगे, हाफ लेमन जूस हम ले लेंगे। इसमें से टू स्पून हमारी निकल जाएंगी, तो टू स्पून ही हमें लेनी है। अब जो हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट है वो है हनी। हनी प्योर होना चाहिए जो आप लेंगे। हनी भी हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आधा चम्मच हमें हनी लेना है और इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारे स्किन को गोरा बनाने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। हनी हमारे स्किन को सॉफ्ट बनाता है, नरम बनाता है, मुलायम बनाता है, मॉइस्चराइज करता है। तो ये हमारा facepack बनकर रेडी हो गया है।
तो गाइज़ हमारी ये रेमेडी बनकर रेडी हो गई है। अब मैं आपको इसे लगा कर दिखाती हूँ। तो आप ब्रश की हेल्प से अपने फेस पर इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो आप कॉटन पैड की हेल्प भी ले सकते हैं। तो पोटैटो का यूज़ मैंने इस वजह करा है क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट्स होता है, पोटेशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, जो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें एंटी ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो नेचुरली हमारे स्किन को ब्लीच करने का काम करती हैं। ये हमारी स्किन को फेयर ग्लोइंग बनाता है। और इसमें जो मैंने लेमन का यूज़ किया है, लेमन में सिट्रिक एसिड होता है और इसमें भी एंटी ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारे स्किन को नेचुरली ब्लीच करते हैं। सिट्रिक एसिड जितनी भी डेड सेल्स होते हैं उन्हें रिमूव कर देता है
और इसमें जो मैंने हनी का यूज़ किया है, हनी हमारे स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, हाइड्रेट करता है, हमारे स्किन को सॉफ्ट मुलायम बनाने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो तीनों ही चीज़ें बहुत अच्छी हैं हमारी स्किन के लिए। तो अब हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ट्वेंटी मिनट्स के लिए। उसके बाद हम इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेंगे।
तो गाइस देखिए मैंने अपना फेस वॉश कर लिया और आप देख सकते हैं कि कितना क्लीन लग रहा है, फेयर लग रहा है। ये एकदम हमारे चेहरे को चमकदार बना देता है। बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी है जो मैंने आपको बताई है। इसी तरह से आप इसे बनाकर डेली यूज़ करिए, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ऑल स्किन टाइप पर यूज़ कर सकते हैं। इसका रिजल्ट इतना अच्छा है कि आप इसे अगर यूज़ करेंगे वन वीक तक तो आप इसे बाद में खुद ही नहीं छोड़ेंगे और इजीली बना सकते हैं। सिंपल इंग्रेडिएंट से हमें इसे बनाना है, बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा ताम झाम भी बिल्कुल नहीं है। तो इस तरह से बनाइए, यूज़ करिए और रिजल्ट आपके सामने है। गाइस अगर आप मेरे से इससे रिलेटेड कुछ पूछना चाहते हैं या किसी और भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको ज़रूर दूंगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। हम फिर मिलेंगे एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, stay healthy and bye bye.